Position of same particle, एक ही पार्टिकल है, एक ही पार्टिकल की position, position of same particle at different time instants, अलग अलग टाइम इंस्टेंट्स पर एक ही पार्टिकल की एक ही पार्टिकल की क्या पोजीशन होगी। हमने इक्वेशन बनाई थी y equals two a sine two pi by lambda v t cos two pi by lambda x. ठीक है, अब हम किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट की बात कर रहे हैं। ये आपकी वेव है प्रोग्रेसिव, वो sorry standing wave, standing wave ऐसे बनती, कहीं पर ये एंटीनोड, ये एंटीनोड, ये एंटीनोड, ये एंटीनोड और ये नोड, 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 नोड। तो आपने ये ओरिजिन से एक सर्टेन डिस्टेंस एक्स पर एक पॉइंट ले लिया। जब आपने एक्स फिक्स कर लिया तो इसका मतलब cos two pi by lambda x आपका फिक्स हो गया। अब इसी पार्टिकल की, इस पार्टिकल, ये कभी पार्टिकल यहाँ होगा, कभी यहाँ होगा, कभी यहाँ होगा, इस पार्टिकल की पोजीशन किस पर डिपेंड करेगी? डिपेंड करेगी इस पर, sine two pi by lambda v t पर डिपेंड करेगी, क्योंकि एक्स आपने फिक्स कर लिया। एक्स फिक्स होने, होने से क्या हुआ, two pi by lambda x cos two pi by lambda x आपका फिक्स बन गया। ठीक है, तो for a given point, for a given, not given point, given particle, for a given particle x is constant, hence its position, its position y depends on what? Sin 2 pi by lambda vt। केवल इस पर डिपेंड करेगा इस पूरे का डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, तो y depends on, y depends on sin 2 pi by lambda vt। Okay, for y to be maximum, y को मैक्सिमम होने के लिए क्या होना चाहिए? Sin 2 pi by lambda vt must be maximum. ये आपका क्या हो, फिर हो आपका sin two, sin 2 pi by lambda vt या तो प्लस वन हो या माइनस वन हो। कब पॉसिबल है ये? ये कब पॉसिबल है? देखो प्लस वन वैल्यू होती है जब साइन, साइन 90 हो।
और माइनस वन होती है जब आपका साइन 270 हो जाए। 270 पर साइन थीटा माइनस में होता है और साइन 90 पर कितना होता है, प्लस होता है। तो साइन 90 कितना बना, साइन 90 बना आपका पाई बाई टू, फिर इसके बाद कितना आएगा, साइन 270 बना थ्री पाई बाई टू। तो ये कब होगा, when two pi by lambda V T equals या तो हो पाई बाई टू या हो थ्री पाई बाई टू या फिर फाइव पाई बाई टू या फिर seven pi by two and so on. ठीक है, तो two pi by lambda V T in general, in general क्या होगा, ये इन जनरल हो जाएगा, कितना बनेगा ये two N minus one by two pi, और एन की वैल्यू यहाँ कितनी है one two three and so on. देखिए एन की वैल्यू वन रखोगे आप तो टू वन ज़ा टू, टू में से वन गया वन, पाई बाई टू आ जाएगा। फिर एन की वैल्यू आप टू रखेंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर माइनस वन थ्री, थ्री बाई टू, ये वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, इधर हम इसे सॉल्व कर लेते हैं थोड़ा सा। टू पाई बाय लैम्डा और v को मैंने रखा कितना, फ्रीक्वेंसी इंटू वेवलेंथ, और फ्रीक्वेंसी को रखा capital T, one by capital T equals two N minus one by two pi. Pi cancel हो गए दोनों साइड में, तो आपके पास क्या बचता है, T by capital T, T by capital T इधर आपका रहा two N minus one by two, और ये पहुंच गया आपका लैम्डा, और पाई कैंसिल हो चुका था, यहाँ से क्या बचा, लैम्डा बाई टू बचा। इसे और थोड़ा सा हम और सॉल्व कर लेते हैं, कितना देखो स्मॉल टी हमें चाहिए in terms of capital T, कितना बनेगा टू एन माइनस वन, ये मैंने गलत लिख दिया देखो, लैम्डा और लैम्डा कैंसिल हो गए यहाँ से, पाई पाई कैंसिल हो गए, ये मैंने गलत लिख दिया लैम्डा, तो क्या बचेगा two N minus one by four into capital T. अब इसमें हमने एन की वैल्यू वन सब्स्टिट्यूट करी, तो time instants when the displacement of particle of medium is maximum, कब कब हो जाएगा, कब कब मैक्सिमम होगा, एन की वैल्यू वन सब्स्टिट्यूट करो यहाँ से, कितना आएगा टी बाई फोर। फिर एन की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो यहाँ टू, तो कितना आएगा थ्री टी बाई फोर। फिर एन की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कीजिए थ्री, कितना आएगा बोलो, थ्री टू ज़ा six minus one five T by four. फिर उसके बाद आएगा क्या, seven T by four and so on. <clears throat> टी बाई फोर टाइम पर मैक्सिमम पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट होगा। T by three T by four पर फिर से मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होगा, लेकिन निगेटिव होगा। ये टी बाई फोर पर कितना डिस्प्लेसमेंट आएगा इसका? मैक्सिमम पॉजिटिव। फिर इस पर आएगा मैक्सिमम कैसा? अपोजिट डायरेक्शन में निगेटिव। फिर क्या आएगा ये डिस्टेंस? मैक्सिमम पॉजिटिव आएगा। फिर अपोजिट डायरेक्शन में फिर मैक्सिमम कैसा? निगेटिव। और इस तरह से ये डिस्प्लेसमेंट आए, आते चला जाएगा। देखो इसके बीच में, इसके बीच में टाइम का गैप आप देखोगे तो कितना आएगा? थ्री टी बाई फोर में से टी बाई फोर सब्ट्रैक्ट कर दो तो आपको बचेगा आपके पास कितना, कितना बचेगा? टू टी बाई फोर, यानी कि T by two, capital T by two. Capital T by two के बाद में फिर से पॉजिटिव मैक्सिमम से निगेटिव मैक्सिमम हो जाएगा। और इसमें कोई, कोई ऐसी, कोई ऐसी बड़ी समझने की जरूरत भी नहीं है। क्यों? क्योंकि एक्चुअल में तो मीडियम के पार्टिकल क्या कर रहे हैं? सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रहे हैं ना। तो अगर टी बाई फोर पर टाइम मैक्सिमम है डिस्प्लेसमेंट, तो आधा आधा चौथाई चौथाई दो बार और जोड़ दो, टी बाई टू टाइम के बाद में फिर से मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट हो जाना, लेकिन वो डिस्प्लेसमेंट कैसा होगा? मैक्सिमम होगा, अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा। टाइम इंटरवल यानी कि time gap between two successive position of what maximum displacement. क्या टाइम होगा? इसमें से इसे, इसमें से इसे, इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो, यानी कि आप यहाँ से लें two n minus one by four T में से इससे पहले वाला सब्ट्रैक्ट कर दें, ये टाइम गैप बनेगा कितना? Two n minus one by four T में से सब्ट्रैक्ट कर दो कितना? Two n minus one minus one by four into capital T. और ये सारा का सारा सॉल्व करें, चलो सॉल्व कर ही लेते हैं, <clears throat> सॉल्व कर ही लेता हूँ। देखो मैं इसको तो फिगर को एज इट इज छोड़े दे रहा हूँ, इसको तो एज इट इज छोड़े दे रहा हूँ, two n minus one by four into capital T, ठीक है। इसे हम रख लेते हैं, चेंज कर लेते हैं ज़रा। इसे मैं क्या, क्या चेंज कर रहा हूँ? Two n minus one by four minus one by four into capital T. अभी ब्रैकेट ओपन नहीं करा मैंने, अलग अलग ले लिया इसका LCM. Two n minus one के साथ फोर ले लिया और माइनस वन के साथ में यहाँ से फोर ले लिया। अब इसको ओपन कर देंगे हम, इस टी को मल्टीप्लाई करेंगे, कितना बनेगा? Two n minus one by four into T, इस कैपिटल टी की यहाँ मल्टीप्लाई करी, two n minus one by four into capital T, और ओपन होकर के कितना बन जाएगा? Minus one by four into capital T.
हाँ जी, सही पकड़े हैं आप सब, मिस्टेक बिल्कुल सही पकड़े हैं। तो यहाँ निकल कर आएगा मेरा कितना निकल कर आएगा, ये निकल कर आएगा, जब मैं इस ब्रैकेट को ओपन करूँगा तो ये बन जाएगा मेरा, अजीब फिर से कर लेता हूँ सारी कहानी क्योंकि मिस्टेक कड़ी हो गई है। तो two n minus one by four into capital T, two n minus one by four into capital T में से सब्ट्रैक्ट किया टू एन और एन की वैल्यू कितनी, पहले वाले से एक कम, इंटू कैपिटल टी। ठीक है, तो ये बना two n minus one by four into capital T, मैं एज इट इज रखूँ इसको अब भी, और ये बनेगा आपका two n minus one minus one, है ना, फिर minus one by four into capital T. सही करा ना मैंने, देखो टू एन ये रहा और ये माइनस माइनस वन दो बार आता, माइनस टू माइनस टू को मैंने ऐसे लिख लिया, माइनस वन माइनस वन, और ये वाला माइनस वन कौन सा, माइनस, ठीक है। अब थोड़ा सा इसको थोड़ा सा और मैं मॉडिफाई कर लूँ, क्या two n minus one by four into capital T minus two n minus one minus two divided by four into capital T. अब आ गया पकड़ में पूरा, two n minus one by four into capital T, और ये देखो ये, ये क्या ले लिया, two n minus one by four ले लिया, और फिर क्या लिया, माइनस टू बाई फोर ले लिया अलग से हमने इंटू कैपिटल टी। देख रहे हो, इस पूरे को मैंने एक फिगर मान ली, तो टू एन माइनस वन के अपॉन में फोर और बचा टू, टू के अपॉन में फोर। अब इसे ओपन कर दीजिए आप, क्या two n minus one by four into capital T, two n minus one by four into capital T, और जब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो माइनस माइनस से हो जाएगा plus two by four into capital T. अब ये वाली फिगर आपकी हो गई बैलेंस, यानी एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दिया उन्होंने। देख लो अक्सर आप सब ना ऐसे करते हो, अच्छा ये, ये नहीं करना होता एग्जाम में, कभी भी किसी किताब में आपने लिखा करा हुआ नहीं देखा होगा ये। बस क्या है आपको, क्योंकि इससे मिस-, ये कंफ्यूजन हो सकता है, मुझ-, मेरे जैसे जो बिल्कुल मंद बुद्धि, बुद्धिहीन, अ, कॉपी चेक करने वाले एग्जामिनर होते हैं, मेरे अंदर बुद्धि नहीं है बिल्कुल भी, तो मैं सोचूंगा पता नहीं बच्चे ने ये, अ, अपने लिखे हुए को काटा है, क्या कर रखा है, और मैं फिर चकरा जाऊंगा तो परेशानी हो जाएगी। तो इसलिए इसे ऐसे निशान नहीं लगाया करते, सीधा ये आपके पास स्टेटमेंट है और अगले स्टेटमेंट क्या, इसका सोल्यूशन कितना हो गया, two by four capital T, simply बात टी बाई टू।
तो दो बार मैक्सिमम पोजीशन होने के बीच में टाइम गैप कितना आएगा? टाइम गैप आएगा कैपिटल टी बाई टू। और आपको पता ही है वो तो रेफरेंस सर्किल से निकल कर आ रहा है ना भाई, यहाँ से आप चले थे, यहाँ पहुंचा था ये एन, फिर उसके बाद आधा सर्किल जब चलेगा तो ये फिर से मैक्सिमम हो जाएगा, मैक्सिमम निगेटिव हो जाएगा। यहाँ क्या होता है, मैक्सिमम पॉजिटिव होता है, यहाँ मैक्सिमम निगेटिव होता है, और यहाँ से यहाँ तक आने में पार्टिकल को कितना लगता है, पार्टिकल को टाइम लगता है टी बाई टू। फिर उसके बाद यहाँ से यहाँ तक आने में कितना टाइम लगेगा, फिर टी बाई टू लगेगा। तो हर बार टी बाई टू टाइम के बाद में पोजीशन मैक्सिमम जाएगी, चाहे वो मैक्सिमम पॉजिटिव हो या मैक्सिमम निगेटिव हो। अगर मैक्सिमम निगेटिव है, पॉजिटिव है तो टी बाई टू के बाद मैक्सिमम निगेटिव, अगर मैक्सिमम निगेटिव पर पार्टिकल है तो टी बाई टू के बाद में मैक्सिमम पॉजिटिव हो जाएगी, लेकिन मैक्सिमम हो जाएगी हर बार टी बाई टू सेकेंड के बाद में। हाँ, for y to be minimum, y to be minimum, minimum y होने के लिए क्या होना चाहिए आपका, for a given particle sine two pi by lambda, ये सब क्या हो, ये आपका मिनिमम हो। मिनिमम कितना होता है, जीरो। साइन की वैल्यू मिनिमम, मिनिमम कितनी है, जीरो। कब कब है, जब आपका एंगल कितना हो, जब आपका एंगल या तो जीरो हो या फिर वन एट्टी हो पाई, या फिर थ्री सिक्सटी हो, कितना टू पाई, या फिर थ्री सिक्सटी से एक वन एट्टी डिग्री और आगे pi and so on, zero pi, two pi, three pi, four pi. तो कुल मिलाकर के क्या लिखेंगे आप, लिखेंगे टू पाई बाय लैम्डा, इसको मैं लिखता हूँ lambda by capital T into small T, कितना होना चाहिए, एन पाई होना चाहिए, और एन की वैल्यू कितनी है, zero one two and so on, N pi होना चाहिए ये, ठीक है। तो यहाँ देखिए लैम्डा से लैम्डा कैंसिल हो जाएगा ये, और क्या बचता है आपका small T by capital T, और पाई से पाई कैंसिल हो गया, क्या बचा देखो ध्यान से, क्या बचा, इधर ये एन बचा और इधर क्या, यहाँ आपका आ गया टू। समझ रहे हो, ठीक कर रहा हूँ गलत कर रहा हूँ? पाई से पाई कैंसिल हो गया, लैम्डा से लैम्डा कैंसिल हो गया, small T by capital T मैंने ये ले लिया, टू इधर गया, तो फिर स्मॉल टी क्या बनेगा, स्मॉल टी आपका बनेगा कितना, N by N into T by two, N into T by two. तो कब कब, कब कब ये आ जाएगा, instant, time instant when the particle is at minimum displacement. कब कब होगा, n की वैल्यू जीरो रखो टाइम जीरो पर, फिर n की वैल्यू रखो कितना, n की वैल्यू रखो वन, तो कब, t बाई टू टाइम पर, फिर n की वैल्यू रखिए टू तो कैपिटल T पर, फिर रखिए आप कितना, three T by two time पर, फिर कितने पर, टू टी टाइम पर, एंड सो ऑन।
सीधी सीधी बात है, जब जीरो टाइम पर मिनिमम डिस्प्लेसमेंट यानी मीन पोजीशन पर है तो उसके T T by two time के बाद वापस मिनिमम डिस्प्लेसमेंट पर आ जाएगा। ये टाइम जीरो पर मिनिमम डिस्प्लेसमेंट पर है और जब यहाँ तक पहुंचा ये टी बाई टू टाइम हुआ तो एन एन क्या हुआ, ऊपर जा करके फिर वापस नीचे आ गया, तो फिर जीरो पर डिस्प्लेसमेंट पर आ गया ये। तो इस तरह से जीरो टाइम पर, टी बाई टू टाइम पर, टी टाइम पर, इन सब टाइम पर क्या होता चला जाएगा, मिनिमम डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। Dis time gap, time gap between two minimum position कितना, टी बाई टू में से ये सब्ट्रैक्ट कर दो, या इस टी में से टी बाई टू सब्ट्रैक्ट कर दो, या थ्री टी बाई टू में से टी सब्ट्रैक्ट कर दो, हर बार टी बाई टू आ जाएगा। ऑब्वियसली आना भी टी बाई टू है। तो यहाँ से जनरल, जनरल में हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, इस एन टी बाई टू में से इससे एक पहले वाला कितना आ जाएगा टाइम गैप, टाइम गैप आपका बनेगा, कितना बनेगा टाइम गैप, ये गैप आपका टाइम बन जाएगा n into T by two में से सब्ट्रैक्ट कर दो n minus one T by two. तो मैं यहाँ से टी बाई टू कॉमन ले लूँ, n minus n minus one, okay. T by two आपने कॉमन ले रखा है, ओपन करेंगे, एन से एन कैंसिल हो जाएगा, माइनस माइनस क्या रहेगा, प्लस रह जाएगा, simply T by two second बचा। तो हर टी बाई टू सेकेंड के बाद में, हर टी बाई टू सेकेंड के बाद में मिनिमम डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। ध्यान दीजिए कि time gap between two maximum displacement वो भी टी बाई टू ही है, और जो time gap between two minimum displacement है वो भी टी बाई टू है, होना भी है। और ये देखो यहां से चले आप सर्किल पर, और एन कहाँ है, जीरो डिस्प्लेसमेंट पर है, मिनिमम अपनी मीन पोजीशन पर है, ये चला यहां तक आया, टी बाई टू टाइम हुआ तो कहाँ एन वापस कहाँ गया, ओ से वाई पर जाकर वाई पर से वापस ओ पर आ गया, ठीक। और मैक्सिमम लेते हो आप तो मैक्सिमम में कहाँ है, अपनी मैक्सिमम पोजीशन पर एन यहाँ है, और टी बाई टू सेकेंड के बाद एन कहाँ पहुंच जाएगा, मैक्सिमम निगेटिव पर पहुंच जाएगा। तो between two zero position of N वो भी टाइम कितना, T by two, between two maximum position of N वो भी कितना टाइम है, टी बाई टू है। तो एक पूरे टाइम पीरियड में दो बार मीन पोजीशन पर होता है और एक बार पॉजिटिव एक्सट्रीम पर, दूसरा बार निगेटिव एक्सट्रीम पर, तो दो बार मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट पर होता है और दो बार ही कहाँ होता है, अपने मिनिमम डिस्प्लेसमेंट होता है पार्टिकल।